अकेले में जंगली हाथी के हमलों से कैसे बचे? हाथी के झुंड में हमेशा एक ऊँट को रखा जाता है, जो पागल हाथी के कानों को चबाकर उसे शांत करने की कोशिश करता है। इसके अलावा कुमकी मादा हाथी जो कि खास ट्रेंड होते हैं, उनसे पागल हाथियों को कंट्रोल किया जाता है। लेकिन जब हाथी के बॉडी में टेस्टोस्टेरोन काफ़ी बढ़ जाता है तो पागल होकर अपने सामने आने वाली हर चीज़ों को उखाड़ फेंकते हैं और इंसानों को कुचलना शुरू कर देते हैं। अगर आप किसी पागल हाथी के चपेटे में आ जाए तो सबसे पहले आपको घबराना नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं कि पेड़ पर चढ़कर हाथी से बच जाइएगा तो ये काम आपको भूल कर भी नहीं करना है। हाथी के सूंड में इतना ताकत होता है कि किसी भी पेड़ को उखाड़ कर फेंक दे। अगर आप गाड़ी के अंदर फंसे हैं तो यह और भी खतरनाक बात हो सकती है। पागल हाथी के लिए आपके गाड़ी को कुचलना तो और भी आसान है। ऐसे में आप घबराइए नहीं, फ़ौरन गाड़ी के बाहर निकल जाए। सबसे पहली बात कि आपको हाथी के करीब जाना ही नहीं है और अगर हाथी के झुंड में बच्चे हैं तो बिल्कुल भी नहीं। अगर हाथी पीछे पड़ चुका है तो आपको तेज़ी से दौड़ लगानी है, जितना तेज हो सके। अगर इससे भी काम ना बने तो हाथी का ध्यान भटकाने के लिए अपने पर्स, बैग, कपड़े को उसके तरफ़ फेंक दे। अगर यह उपाय भी काम ना आए तो घबराना नहीं है। अगला काम हाथी खुद कर लेगा।